सर उसमें लैम्डा का पावर सिक्स आता है।
तो क्या हुआ, डर गया?
डर नहीं गया। नंबर ऑफ़ रियल वैल्यूज़ क्या सिक्स ही
नहीं। बताते हैं। हेडिंग लगाओ, dot product of two vectors. हाँ जी, डॉट प्रोडक्ट को हम लोग और किसके नाम से जानते हैं बच्चों? स्केलर प्रोडक्ट, फिजिक्स में पढ़ा होगा तुमने। इसको स्केलर प्रोडक्ट भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं स्केलर प्रोडक्ट? रीजन, क्योंकि इसका जो रिजल्ट निकल के आता है, जो आउटपुट हमें मिलता है, वो एक स्केलर क्वांटिटी होता है। कैसा क्वांटिटी होता है वो? स्केलर क्वांटिटी, जिसके पास मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता है। तो अगर हम बात करें डॉट प्रोडक्ट में, सबसे पहला पॉइंट वाइज करा रहा हूं मैं। एक वेक्टर है ए, इसका डॉट प्रोडक्ट, बीच में डॉट लगाया दूसरे वेक्टर बी के साथ। एक वेक्टर ए, एक दूसरा वेक्टर बी, सपोज इनके बीच का एंगल है थीटा। तो अगर मुझे ए डॉट बी लिखना है, ये एंगल मान लो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिया है मैंने, तो अगर ए डॉट बी लिखना है तो आपने पढ़ा है, इसको हम लिखा करते हैं magnitude A into magnitude B into cos of angle between them, यानी कि mod A mod B into cos theta. Imagine करके देखो ये एंगल ऐसे हो जाता, यहाँ पे वेक्टर बी, यहाँ पे वेक्टर ए, और सपोज ये वाला एंगल थीटा लेता क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और तुमसे बोलता जरा बी डॉट ए का वैल्यू निकालो, तो तुम क्या लिखने वाले थे बी डॉट ए में? हाँ, क्या हुआ, अभी आ रहा है? चलो बहुत बढ़िया। तो अगर बी डॉट ए लिखना है, सपोज हम बी से ए की तरफ जा रहे हैं, तो मैं लिखने वाला था magnitude of B magnitude of A into cos of, आवाज जा रहा है नहीं जा रहा है? हेलो, अच्छा चलो ध्यान दो, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर थीटा लिया है तो क्लॉकवाइज में मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग मुझे माइनस थीटा लेना चाहिए था, ठीक है। तो अगर मैं बी डॉट ए का वैल्यू देखूं बच्चों, तो मुझे मिलने वाला था mod B into mod A, और मैं जानता हूं कॉस ऑफ माइनस थीटा कितना हो जाता है, कॉस थीटा। तो जरा ध्यान से देखो, बी डॉट ए निकाला या फिर ए डॉट बी निकाला, वैल्यू पे कोई फर्क पड़ा नहीं। तो पहली बात जो समझ में आई क्या, कि ए डॉट बी जो होता है वो हमेशा बी डॉट ए के बराबर होता है। दोनों में से कोई भी पहले लिख लो, कोई भी बाद में लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा सेहत पे। दूसरी बात, ये जो रिजल्ट निकल के आ रहा है ए डॉट बी में, देखो ये मैग्नीट्यूड है, ये मैग्नीट्यूड है, ये भी मैग्नीट्यूड है, यानी कि ये एक स्केलर क्वांटिटी है। कैसा क्वांटिटी है ये? स्केलर क्वांटिटी है ये। इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, इसलिए हमने इसको स्केलर प्रोडक्ट नाम दिया है, ठीक है। सुनते जाओ। Point number two, point number two बोलता है कि जैसे ए डॉट बी का वैल्यू हमें मिल गया magnitude A magnitude B into cos of theta.
अब मान लो let us assume कि थीटा का वैल्यू हमने ले लिया जीरो, अगर दो वेक्टर के बीच का एंगल जीरो हो जाए तो क्या कॉस जीरो वन हो जाता है? और उस कंडीशन में मुझे जो ए डॉट बी का वैल्यू मिलेगा वो किसके बराबर मिलेगा? Magnitude A into magnitude B के बराबर। अगर थीटा का वैल्यू मैंने सपोज, अ, पाई ले लिया, पाई 180 डिग्री, तो क्या कॉस पाई माइनस वन हो जाता है? उस कंडीशन में जो ए डॉट बी मिलेगा वो किसके बराबर मिलेगा? Minus of magnitude A into magnitude B के। This is the maximum value of A dot B and this is the minimum value. और सबसे इंपॉर्टेंट जिसका हम सबसे ज्यादा यूज करेंगे, if theta is equal to pi by two, यानी कि वेक्टर्स आर परपेंडिकुलर। अगर दो वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर हो तो ए डॉट बी का वैल्यू कितना मिलेगा बच्चों? क्या कॉस 90 जीरो हो जाता है? तो A dot B will be zero. यानी कि ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट, कभी भी दो वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर होगा तो हम उसके डॉट प्रोडक्ट को जीरो कर देंगे। सुनाई दे रहा है सबको? ऑनलाइन वालों, हेलो? अरे पागल जैसा मैं पढ़ाए जा रहा हूं, कोई कुछ बोल ही नहीं रहा ये तो।
म्यूट हो गया।
Hello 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 hello, सुनाई दे रहा है क्या? क्या हुआ? आवाज को क्या हुआ? आवाज नहीं आ रही सर, देखिए तो।
होना चाहिए। चार्ज नहीं है।
हाँ। आवाज नहीं है क्या? ऑफ हो जाएगा क्या?
हेलो स्टूडेंट, आवाज आ रहा है? आ रहा है, आ रहा है।
अरे बीच में आया फिर चला गया था, फिर आया फिर चला गया। हेलो, अभी सुनाई दे रहा है? हेलो, नहीं, हेलो, हाँ अभी आ रहा है। हाँ अभी सुनाई दे रहा है ना? अच्छा ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। तो एक बात पता लगा कि अगर दो वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर हो तो उनका डॉट प्रोडक्ट हम ज़ीरो करने वाले हैं। पॉइंट नंबर 3, जैसे हमने पढ़ा कि A dot B equal to B dot A होता है, वैसे ही ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है बच्चों। अगर मुझे लिखा हुआ है A dot B plus C, यानी कि एक वेक्टर ए का डॉट प्रोडक्ट अगर मुझे निकालना है बी प्लस सी वेक्टर के साथ, तो मैं इसको अलग-अलग निकाल के ऐड कर सकता हूं। I can write A dot B vector plus A dot C vector. Similarly अगर तुम्हारे सामने लिखा हुआ है ए प्लस बी वेक्टर, इसका डॉट प्रोडक्ट मुझे फाइंड करना है सी प्लस डी वेक्टर के साथ, तो मैं सिंपली इसको लिखने वाला हूं A dot C plus A dot D, सुनाई दे रहा है, plus B dot C plus B dot D. Note करो पहले यहां तक।
सर वो थोड़ा भी डिस्चार्ज होगा तो ये उसका कनेक्टर है, दो मिनट में कीजिएगा तो हो जाएगा।
हम्म, ठीक,
मैं बाहर नहीं हूँ, अगर कुछ होगा तो।
हम्म, हम्म, लिख लिए। वैसे ही दो वेक्टर अगर आई जे के फॉर्म में दिया हो बच्चों, वेक्टर ए इक्वल टू दिया हुआ है suppose A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, या फिर इससे पहले आई जे के का आपस में डॉट प्रोडक्ट देखो, कोई बताओ I dot I कितना होगा, क्या वन हो जाएगा? सोच के देखो, I dot I का मतलब magnitude I into magnitude I into cos of zero, same vector का आपस में एंगल जीरो, तो ये तो वन हो गया, और magnitude of unit vector one होता है तो ये वैल्यू वन आएगा। सिमिलरली I dot J कितना आएगा, magnitude of I into magnitude of J into cos 90, I और जे के बीच का एंगल तो वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो इसको याद रखने के लिए जैसे I cap J cap K cap, इधर भी मैं ले लेता हूं I cap J cap K cap, और इनका मैं आपस में डॉट प्रोडक्ट देखूं तो बहुत सिंपल कहानी है। जैसे I dot I लिखना है, I dot I तो one, I dot J zero, I dot K zero. Similarly J dot I कितना, Zero, J dot J one, J dot K zero, K dot I zero, K dot J zero and K dot K one. तो अब सोच के देखो, अब अब ये समझना ज़्यादा आसान होगा तुम्हारे लिए। अगर वेक्टर ए दिया हुआ है A one I cap plus A two J cap plus A three K cap and vector B is given B one I cap plus B two J cap plus B three K cap, तो जरा बताओ अगर मैं ए डॉट बी निकालता तो मुझे क्या मिलने वाला था? यहाँ पे इसका तीनों के साथ करता तो क्या I dot I one बनता, लेकिन I dot J और I dot के क्या हो जाता? जीरो। तो मुझे सिर्फ मिलता A one B one, I dot I one हो जाता। Similarly A two B two मिलता, जे डॉट जे वन और बाकी दोनों के साथ क्या हो जाता? जीरो। तो लॉजिकली मुझे क्या मिलने वाला था? A one B one plus A two B two plus A three B three. तो कभी भी आई जे के में अगर दो वेक्टर है, उनका डॉट प्रोडक्ट निकालना है तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग आई जे के के कॉफिशिएंट्स को ऐड करके मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो। A one B one plus A two B two plus A three B three. Next देखो, इधर ध्यान दो, एक वेक्टर का सेम वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट क्या होता है भाई? ए डॉट ए अगर निकालना है तो क्या मैं इसको लिखूं magnitude A into magnitude A into cos zero, तो ये तो वन हो गया, और मॉड ए मॉड ए यानी कि ए डॉट ए। कभी भी दो सेम वेक्टर का अगर डॉट प्रोडक्ट मिले तो उसके मैग्नीट्यूड का होल स्क्वायर हो जाता है। क्लियर कहानी? पॉइंट नंबर सिक्स सुनते जाएं। पॉइंट नंबर सिक्स में क्या है, आ, जैसे फॉर एग्जांपल तुमको दे दिया कोई वेक्टर है, मान लो कि ए इक्वल टू कोई वेक्टर ए और बी है, ये मान लो वेक्टर ए है, वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है। तुमको बोला, और इनके बीच का एंगल कुछ होगा थीटा, तुमको बोलेगा बताओ इस वेक्टर ए का प्रोजेक्शन निकालो वेक्टर बी पे, यानी कि इसका कंपोनेंट। ध्यान देना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी कि अगर तुमको बोलता कि प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर ए किस पे, along vector B, along vector B, यानी कि इस वेक्टर ए का प्रोजेक्शन इस वेक्टर बी पे, ये अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना होता, ठीक है, इसको ना, इसका नाम है बच्चों ए पैरेलल, इसको क्या बोलते हैं हम, ए पैरेलल, ए का parallel component along vector B, ठीक है। तो अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना होता तो क्या magnitude A into cos theta हो जाता? ये वाला लेंथ यहां से यहां तक कितना, ए कॉस थीटा ये। लेकिन मुझे मैग्नीट्यूड नहीं निकालना है, मुझे क्या निकालना है, वेक्टर निकालना है, यानी कि विथ डायरेक्शन निकालना है। तो ये हो गया मैग्नीट्यूड, और इसमें डायरेक्शन किसकी अलोंग है इसका, वेक्टर बी की तरफ, तो क्या इसके साथ मैं बी कैप लिख सकता हूं?
तो क्या मुझे ये ए पैरेलल का वैल्यू मिल गया? This is a parallel, कितना? Magnitude A cos theta into B cap, B cap के अलोंग है। अब देखो थोड़ा सा सिंप्लीफाई करता हूं, मैंने इसको लिखा magnitude A cos theta, vector B cap को क्या लिख सकता हूं? Vector B divided by B का मैग्नीट्यूड, और ऊपर नीचे एक और बी मैग्नीट्यूड से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। बोर्ड पे ध्यान दो सब लोग, तो ध्यान से देखो तो magnitude A magnitude B into cos theta क्या बन गया? ए डॉट बी, ठीक है, इंटू एक वेक्टर बी बाहर चल रहा है, divided by magnitude B magnitude B क्या हो गया? मैग्नीट्यूड बी का whole square. This is A parallel. तो ये फॉर्मूला आपको डायरेक्ट याद रखना है आज के बाद कि ए का पैरेलल कंपोनेंट बी के अलोंग निकालना है, that is A dot B divided by magnitude B whole square into vector B. इसको बोलते हैं ए परपेंडिकुलर। किसको? ये वाला। What is this? A perpendicular, ठीक है, ए परपेंडिकुलर यानी कि वेक्टर ए का perpendicular component along vector B, A perpendicular, this is perpendicular component, perpendicular component of vector A, ठीक है ना। तो इसको हम क्या लिखेंगे? अच्छा ध्यान से देखो, क्या A parallel plus A perpendicular vector A के बराबर है? A perpendicular, sorry, A perpendicular plus A parallel vector A के बराबर है नहीं? अरे ये ए परपेंडिकुलर तो ये भी तो ए परपेंडिकुलर, तो A parallel plus A perpendicular equal to what? A parallel plus A perpendicular equal to what? Vector A. तो क्या मुझे ए परपेंडिकुलर अगर निकालना हो तो मैं डायरेक्ट लिख दूं vector A minus A parallel component, और ए पैरेलल हम निकाल चुके हैं तो दूसरा फॉर्मूला बनाने की जरूरत नहीं है। अगर ए पैरेलल पूछे तो इसको याद रखना है, ठीक है, परपेंडिकुलर पूछे तो वेक्टर ए में से इसको सब्ट्रैक्ट कर देना है। नोट करें।
हाँ जी, अगर एंगल बिटवीन दो वेक्टर्स निकालना हो, एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स, दो वेक्टर दे दे और उनके बीच का एंगल पूछ ले, ठीक है ना, वेक्टर ए वेक्टर बी, और आपसे पूछे कि इनके बीच का एंगल थीटा निकालो, तो आप सिंपली कॉस थीटा का यूज करोगे। आपको पता लग गया कि ए डॉट बी क्या होता है, mod A mod B into cos theta. तो क्या यहाँ से हम कॉस थीटा नहीं निकाल सकते? कॉस थीटा इक्वल टू कितना, A dot B divided by magnitude A magnitude B. यहाँ से कॉस थीटा निकलेगा, यहाँ से थीटा निकल जाएगा। तो एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स निकालने के लिए भी हम डॉट प्रोडक्ट का यूज करते हैं। फिर फिजिक्स में पढ़ा होगा वर्क डन निकालना, सुना होगा वर्क डन। वर्क डन का नाम सुने हो? वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है?
Force into displacement.
Force dot displacement होता है वो बेसिकली, है ना, सुना होगा तुमने फिजिक्स में, फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट होता है। अगर सेम डायरेक्शन में है तो cos theta cos zero one हो जाता है, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट बोल देते हैं। यानी कि अगर मान लो यहाँ पे, यहाँ पे एक, अ, सपोज पॉइंट है, अ, ए, जिसका कोऑर्डिनेट है वेक्टर ए, यहाँ पे कोई पार्टिकल था, उस पर हमने फोर्स लगाया एफ और उसको हमने डिस्प्लेस कर दिया पॉइंट बी तक, जिसका पोजीशन वेक्टर हो गया बी। आपसे बोलेगा यहाँ से यहाँ तक जाने में वर्क डन कितना लगा, work done from A to B, तो आप लिखने वाले हो फोर्स कितना लगा उस पर, डॉट डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मतलब वेक्टर ए बी। बात समझ में आ रहा है? यानी कि फोर्स तो फोर्स है और ए बी का मतलब क्या हो गया, फाइनल माइनस इनिशियल, यानी कि vector B minus vector A. तो यहाँ से हम वर्क डन निकाल सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है एक ही फोर्स लग रहा हो, ऐसा भी हो सकता था ए पॉइंट है, इसके ऊपर एक फोर्स इधर लग रहा था एफ वन, एक फोर्स इधर लग रहा था एफ टू, और दोनों फोर्स ने मिलके इसको डिस्प्लेस किया बी तक, जिसका पोजीशन वेक्टर बी था। तो हम वर्क डन इस बार क्या लिखते, ए से बी तक जाने में क्या लिखते, फोर्स, अब एफ नेट चाहिए होता है हमेशा, फोर्स नेट, तो नेट फोर्स कितना हो जाएगा, F one plus F two into मतलब dot displacement vector A B, और ए बी का मतलब हो गया बी माइनस ए। तो net force into displacement, note करें। हालाँकि इसका मैथमेटिक्स में यूज नहीं है, बस मैं याद दिला रहा हूँ कि फिजिक्स में ऐसा आता है। हाँ, हम्म, बी कैप, हाँ, तो मैंने इसको थोड़ा सा मतलब सिंप्लीफाई करके एक फॉर्मूला बनाया बच्चों। बी कैप को लिख लिया वेक्टर बी बाई बी का मैग्नीट्यूड लिख सकते हैं, यूनिट वेक्टर को वेक्टर डिवाइडेड बाई मैग्नीट्यूड, और ऊपर नीचे मैग्नीट्यूड बी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, ताकि ऊपर मॉड ए मॉड बी और कॉस थीटा को हम ए डॉट बी लिख पाए, एक वेक्टर बी बच जाएगा और नीचे मैग्नीट्यूड बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। देखा, ए डॉट बी के टर्म में कन्वर्ट किया है और कुछ नहीं किया है।
क्या क्या? थोड़ा सा लेट हो गया तुम। कोई कोई नहीं कोई नहीं, तुम नोट करो, अभी सवाल कराऊँगा, सब समझ में आएगा अभी। हाँ। कौन सा वाला? अरे गधे, ये वेक्टर निकालना है हमें। हमें दिया है ए और हमें दिया है बी। हमें निकालना है ए का पैरेलल कंपोनेंट, यानी कि वेक्टर बी पे। इसका प्रोजेक्शन ऑन वेक्टर बी, ये वाला वेक्टर फाइंड करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक, समझा? तो ये वाला वेक्टर निकालने के लिए सबसे पहले इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा? ए कॉस थीटा। ये लेंथ कितना? ए कॉस थीटा। और डायरेक्शन किसकी तरफ है? क्या बी के तरफ? तो A cos theta into B cap, magnitude times direction, ये मिल गया ये पैरेलल। अब इस, बस इसको डेकोरेट किया ताकि ये ए डॉट बी के टर्म में आ जाए, समझा? बी कैप को लिखा vector B by B magnitude और साथ में ऊपर नीचे एक और बी मैग्नीट्यूड से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, ए डॉट बी के टर्म्स में कन्वर्ट कर दिया हमने। मिटाऊं? देखो पॉइंट नंबर नाइन, हमने तुमको पढ़ा दिया कि मैग्नीट्यूड ए स्क्वायर किसके बराबर होता है? ए डॉट ए के। अब इसका फायदा उठाते हैं। अगर मेरे पास होता magnitude of A plus B का होल स्क्वायर, तो क्या लिख सकता था इसको? A plus B dot A plus B लिख सकते थे। ध्यान देना, इसको मल्टीप्लाई करूँ तो क्या मुझे लगता है जैसे ए डॉट ए कितना हो जाएगा? Magnitude A square plus A dot B plus B dot A plus B dot B कितना? मैग्नीट्यूड बी स्क्वायर। और आपको मैंने बताया कि ए डॉट बी और बी डॉट ए बराबर होता है, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ magnitude A square plus two times A dot B plus magnitude B whole square. ये किसका वैल्यू हो गया? Magnitude of A plus B whole square का। अब इसको ध्यान से देखो और जनरलाइज करो, कुछ नया फॉर्मूला बनाओ। कैसे सर? अगर मेरे पास आता magnitude of A minus B whole square, तो क्या मैं लिख सकता था magnitude A square minus two A dot B plus magnitude B whole square.
अगर मेरे पास आता सबसे important magnitude of A plus B plus C whole square, याद करो, देखो फॉर्मूला ही तो फॉलो कर रहा है, A square plus two A B plus B square, तो ये A plus B plus C whole square है, तो क्या बनता, magnitude A square plus magnitude B square plus magnitude C square plus two A B plus two B C plus two C A. तो मैं लिख दूँ two times A dot B plus B dot C plus C dot A. ये बहुत इंपॉर्टेंट, इस पे आईआईटी ने बहुत बार सवाल पूछा। अब ध्यान से देखो, इसमें खास बात, अगर, अगर vector A plus B plus C अगर जीरो हो जाए या फिर इसका मैग्नीट्यूड, एक ही बात है, वेक्टर जीरो तो मैग्नीट्यूड जीरो होगा। अगर magnitude of A plus B plus C zero या फिर vector A plus B plus C का वैल्यू जीरो हो जाए तो ये टर्म जीरो हो गया, ये जीरो।
Yes yes
अगर ये टर्म जीरो हो गया तो इसका वैल्यू कितना मिलता, magnitude of A square plus magnitude of B square plus magnitude of C square किसके बराबर आ जाता, इसको इधर भेजते कितना,
minus yes minus two A dot B plus B dot C. Sir इसका माइनस हो जाएगा तो।
इसका वैल्यू निकालो, ये पूछता है सवाल में, ये नहीं पूछता, ये ये वाला value A dot B plus B dot C plus C dot A कितना आता, ये जीरो हो गया है तो ये इधर आता माइनस के साथ और एक वन बाई टू भी आता, तो minus one by two times क्या, magnitude A square plus magnitude B square plus magnitude C square, and this is minimum value of A dot B plus B dot C plus C dot A. ये कहानी नोट करें, कुछ नहीं है, फॉर्मूला है, जहाँ भी दो वेक्टर का प्रोडक्ट है वहाँ डॉट आया है बीच में, बाकी नॉर्मल फॉर्मूला है, A square plus B square plus C square plus two A B, इनके बीच में dot product, to B C इनके बीच में डॉट प्रोडक्ट। जहाँ भी दो वेक्टर का मल्टीप्लीकेशन है वहाँ हमने डॉट यूज किया है, बाकी नॉर्मल फॉर्मूला। नेटवर्क का तो पता नहीं यार, मुझे आइडिया नहीं है, आज हमारे ऑपरेटर है नहीं। ठीक ही तो दिख रहा है, बाकी लोग का ठीक है क्या? ठीक ही दिख रहा है तो यहाँ। Saroj Khanal, Sujal, SP, Partha Barman, Christy Hazarika, MP Deka.
आज से मैं परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन स्टार्ट करूँगा एलेवेंथ वाले बैच में, ठीक है ना? तो मैं चाहता हूँ कि तुम लोग भी क्लास कर लो, या तो क्लास कर लो या तो वीडियो देख लेना, तुम्हारी मर्जी है। उससे फ़ायदा ये होगा कि जब मैं तुम लोग को प्रोबेबिलिटी पढ़ाऊँगा, सुन रहे हो ना क्या बोल रहा हूँ? हाँ, जब जब प्रोबेबिलिटी पढ़ाऊँगा तो तुम लोग को प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ट्वेल्थ में प्रोबेबिलिटी है, एलेवेंथ में पीएनसी है, और दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है। बिना पीएनसी प्रोबेबिलिटी में फंस जाओगे। तो बेहतर यही होगा या तो वीडियो देख लेना, या फिर आज से स्टार्ट हो रहा है शेड्यूल, तुमको पता है ही, क्लास कर लेना अगर टाइम हो तो, ठीक है ना? चलिए सवाल करते हैं इस पर, जल्दी लिखो। चलो क्वेश्चन लिखो। इफ, यहीं से शुरू करते हैं सवाल, vector A plus vector B plus vector C equal to zero, magnitude of vector A equal to 1, magnitude of vector B equal to 2, magnitude of vector C equal to 3, then आपको बताना है A dot B plus B dot C plus C dot A का वैल्यू। चलिए जल्दी से बता दें।
Minus seven.
हम्म, सबका आ गया? किसके बराबर हो जाएगा सर? ये हो जाएगा equal to minus one by two into magnitude A square plus magnitude B square plus magnitude C square, यही ना? यानी कि minus one by two times one plus four plus nine, तो क्या माइनस सेवन आ जाता? दिख रहा है सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या
तो हमेशा माइनस ही रहेगा ना सर, इसका वैल्यू तो हमेशा माइनस ही रहेगा।
इसका वैल्यू हमेशा माइनस, जब ये जीरो होगा तब, कंडीशन गिवन है पहले। चलिए अगला सवाल लिखें। A B C, vector A, vector B and vector C are mutually perpendicular vectors. Vector A, vector B and vector C are mutually perpendicular vectors. Magnitude A equal to 2, magnitude B equal to 3, magnitude C equal to 4. Then आपको बताना है magnitude of A plus B plus C vector क्या होगा। Magnitude of A plus B plus C vector. हाँ जी, म्यूचुअली परपेंडिकुलर का मतलब समझते हो ना, क्या मतलब होता है?
Yes sir. No perpendicular.
यानी कि ए परपेंडिकुलर टू बी है, बी परपेंडिकुलर टू सी है और सी परपेंडिकुलर टू ए है, सब एक दूसरे पे परपेंडिकुलर है, just like X Y and Z axis. तो अगर परपेंडिकुलर है तो क्या इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा बच्चों?
Yes sir.
ए डॉट बी बोलूं, चाहे बी डॉट सी बोलूं, चाहे सी डॉट ए बोलूं, इसका वैल्यू कितना हो जाता?
Zero.
जीरो। इसका मतलब मैं ये भी बोल सकता हूं कि A dot B plus B dot C plus C dot A किसके बराबर?
Zero.
जीरो। अब याद करो formula, magnitude of A plus B plus C whole square, हमने पढ़ाया आपको magnitude A square plus magnitude B square plus magnitude C square plus two times क्या जीरो? अरे वहां पे क्या आता था, A dot B, B dot C, C dot A ही तो आता था, ये जीरो हो गया तो कितना आ गया? Magnitude A square 4, magnitude B square 9, magnitude C square 16, यानी कि 29, ये इसका होल स्क्वायर है।
Twenty nine.
तो ये magnitude A plus B plus C कितना, क्या अंडर रूट 29 सही है क्या? दिख नहीं रहा है? अगला सवाल, vector A, vector B and vector C are three vectors. A B C are three vectors such that, such that Each one of them, each one of them is perpendicular to sum of other two vectors such that each one of them is perpendicular to sum of other two vectors, sum, S U M, each one of them is perpendicular to sum of other two vectors and magnitude A equal to 3, magnitude B equal to 4, magnitude C equal to 5. Then find the value of magnitude of A plus B plus C. बताओ, दिमाग लगाओ, क्या गिवन है। हाँ जी, इसका मतलब समझ में आया? Each one of them is perpendicular to sum of other two, मतलब वेक्टर ए किसके परपेंडिकुलर है? बी प्लस सी के। तो क्या मैं लिख सकता था दोनों का डॉट प्रोडक्ट, यानी कि A dot B plus C कितना आना चाहिए था? जीरो। इसका मतलब कि A dot B plus A dot C कितना? जीरो। सिमिलरली जब मैं अप्लाई करता कि बी परपेंडिकुलर है सी प्लस ए के, तो क्या मिलता था? B dot C plus B dot A equal to zero. And similarly जब मैं अप्लाई करता कि C is perpendicular to A plus B, then मुझे मिल रहा होता C dot A plus C dot B equal to zero. क्या यहां तक बात समझ में आ रही है सबको? बोलो ना, ठीक है क्या? इनको ऐड, इनको ऐड कर दो तीनों इक्वेशन को। देखो तुमको मिलेगा A dot B, B dot A, और दोनों सेम होता है हम जानते हैं, तो मैं लिख सकता हूं टू टाइम्स, सब टू टाइम्स मिल जाएगा, A dot B plus B dot C plus C dot A equal to zero. यानी कि सवाल फिर से वहीं पहुंच गया पिछले क्वेश्चन में। इसका वैल्यू जीरो, ये वैल्यू जीरो यहां पे रखोगे उठा के तो ये हो जाता nine plus sixteen plus twenty five, कितना होता है फिफ्टी, तो अंडर रूट फिफ्टी का five root two is the answer. यानी कि ये भी वही क्वेश्चन, बस कंडीशन बदल दिया, रिजल्ट वही है।
बात समझ आ रही है? एक और क्वेश्चन आईआईटी का। A cap, B cap, C cap are three unit vectors. A cap, B cap, C cap are three unit vectors. Then find the maximum value of, find the maximum value of magnitude a cap minus b cap square plus magnitude b cap minus c cap square plus magnitude c cap minus a cap square. इसका मैक्सिमम वैल्यू निकालना है। चलिए दिमाग लगाइए जरा।
ये मॉड है क्या सर?
ये मॉड नहीं है, ये तो नॉर्मल ब्रैकेट है, ये मैग्नीट्यूड है।
ये बी की तरफ।
हाँ मॉड। हाँ जी फॉर्मूला लगाओ ना, mod A minus B whole square, पढ़ा तो दिया फॉर्मूला, क्या था?
Yes
Magnitude A square minus two A cap dot B cap plus magnitude B cap square. यहाँ पे आता magnitude B cap square minus two B cap dot C cap plus magnitude C cap square plus, इसमें तोड़ते तो magnitude C cap square minus two C cap dot A cap plus magnitude A cap whole square. अच्छा A B C unit vector है तो इनका मैग्नीट्यूड कितना? वन, तो one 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 कितना हो गया टोटल? सिक्स। और बाकी सबसे two common, minus two common कर लो तो अंदर मिलता है A cap dot B cap plus B cap dot C cap plus C cap dot A cap. यहाँ तक तो फिर भी लोग पहुँच जाते हैं तोड़ ताड़ के। इसका मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, क्या होना चाहिए? कई बार लग जाता है कि आंसर सिक्स हो जाएगा सर। इसका मैक्सिमम होने के लिए, अच्छा जरा सोचो, इस पूरे का मैक्सिमम होने के लिए क्या इसको मिनिमम होना चाहिए?
sir, minimum.
समथिंग सब्ट्रैक्ट हो रहा है ना, तो सब्ट्रैक्ट होने वाला क्वांटिटी जितना कम ओवरऑल उतना ज्यादा, सही बात है।
Yes sir.
यानी कि इस पूरे को मैक्सिमम होने के लिए, मैक्सिमम होने के लिए इस वाले क्वांटिटी को क्या होना पड़ेगा?
मिनिमम होना पड़ेगा। अब लोग गलती ये करते हैं कि इसका मिनिमम वैल्यू ज़ीरो रख देते हैं। पता नहीं क्यों दिमाग में आता है ऐसा कि अच्छा यहाँ ज़ीरो रख देते हैं, आंसर सिक्स हो जाएगा और पहला ऑप्शन सिक्स दिखता है। तो ऐसी गलती नहीं करना है। हम इसका मिनिमम वैल्यू जानते हैं कितना होता है, A dot B cap plus B dot C cap plus C dot A cap का मिनिमम वैल्यू थोड़ी देर पहले लिखा है आपको, कितना था? Minus one by two into magnitude A square plus magnitude B square plus magnitude C square. ये इसका मिनिमम वैल्यू होता है, ख्याल रहे। तो ये हो गया one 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 unit vector है, तो क्या माइनस थ्री बाई टू आता?
Yes sir.
तो मैक्सिमम वैल्यू इसका कितना मिलता बच्चों? क्या सिक्स माइनस टू इंटू इसका minimum value, that is minus three by two. Two ने टू को मारा, minus minus plus, six plus three कितना? नाइन इज द आंसर। इसलिए जल्दीबाजी में गलती ना करें। तड़पना तेरा। Vector A equal to 2i minus j plus k and vector B equal to I minus 2j minus k. Find angle between two vectors. Find angle between two vectors. Use करो डॉट प्रोडक्ट का, निकालो कितना एंगल है। बहुत सिंपल सवाल बच्चों वाला। कितना? अरे निकालो ना। कॉस थीटा इक्वल टू क्या? A dot B by mod A mod B, यही ना?
Cos inverse of 1 by 3.
वन बाई थ्री। फिर से चेक कर, ए डॉट बी करो, ए डॉट बी करो जरा। तो ए डॉट बी में corresponding multiply two into one minus one into minus two minus one into minus two plus one into minus one, Divided by magnitude A under root four plus one plus one and magnitude B under root one plus four plus one. दिख रहा है सबको? तो कॉस थीटा इक्वल टू आ जाता, ऊपर देख रहे हो तो two two four, four minus one three दिख रहा है, और नीचे देखो तो सिक्स सिक्स का रूट सिक्स हो गया, तो वन बाई टू, तो थीटा कितना बच्चों?
Five by three.
Pi by three, sixty degree is the angle between two vectors. सही बात। इसी सवाल में, इसी सवाल में इसको पहला पार्ट कर लेना एंगल वाले को, सेकंड पार्ट में लिखो find, find parallel and perpendicular component vectors, find parallel and perpendicular component vectors of vector A on vector B, of vector A on vector B. That means you have to find A parallel and A perpendicular. Vector A का पैरेलल कंपोनेंट बी के अलोंग और बी के परपेंडिकुलर एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट ए का। तो फॉर्मूला याद करो भाई, ए परपेंडिकुलर का क्या था
A dot B.
फॉर्मूला? ए पैरेलल का सबसे पहले याद होना चाहिए ये, A dot B divided by magnitude B whole square into vector B, यही था, देख लो उलट के। ए डॉट बी हमने निकाला अभी, कितना आया था ये 3 divided by magnitude of B क्या रूट सिक्स था, तो रूट सिक्स का square into vector B, vector B को बाद में लिख लेंगे चलो।
Three. Yes sir.
तो ये हो गया थ्री बाई सिक्स, क्या हाफ हो गया, तो one by two times vector B.
हाँ.
अब वन बाई टू से वेक्टर बी को मल्टीप्लाई कर दो भाई, ये रहा। तो क्या मेरे पास आ जाता one by two i cap, और इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करता two two cancel, minus J cap minus one by two K cap. This is A parallel. बात समझ में आ रही है सबको? और अगर ए परपेंडिकुलर लिखना है तो क्या कर दूं,
A minus A parallel.
A minus A parallel, A vector ये रहा sir, two I minus J plus K, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देना है ये vector one by two i cap minus J cap minus one by two K cap. करो सब्ट्रैक्ट, आई से आई, जे से जे, के से के, तो two I minus half I कितना हो गया, Three by Two I cap minus J minus minus plus J cancel हो जाएगा, और के प्लस वन बाई टू के कितना, Three by two K.
Three by two. Two I cap. Yes sir. Three by two.
This is answer. यानी कि पैरेलल कंपोनेंट जो होगा वेक्टर ए का बी के along, that will be I by two minus J minus K by two, और बी के जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा that will be three by two I cap plus three by two K cap. बात समझ आ रही है सबको?
नेक्स्ट, और कुछ आसान आसान सवाल करो पहले। Vector A equal to two I minus three J plus six K, vector B equal to I plus alpha J minus two K. If vector A is perpendicular to vector B, find alpha. कुछ नहीं, डॉट प्रोडक्ट को जीरो करना है।
Sir minus ten by three.
Hmm, put करें A dot B zero. A dot B zero मतलब two into one two minus three into alpha minus three alpha six into minus two minus twelve equal to zero. तो three alpha equal to minus ten, क्या alpha minus ten by three आएगा? ठीक है क्या? अरे सुनाई दे रहा है सबको ऑनलाइन वालों? चलो अगला सवाल, if A cap plus two B cap is perpendicular to five A cap minus four B cap, if A cap plus two B cap, लिख लेना A and B are unit vectors, A cap and B cap are unit vectors. A cap plus two B cap, हालाँकि नहीं लिखने से भी होगा, दिख रहा है टोपी लगाए तो यूनिट वेक्टर ही है। If A cap plus 2b cap is perpendicular to the vector 5a cap minus 4b cap, then find angle between vector A and vector B. Vector of A और वेक्टर B के बीच का एंगल बताना है आपको, बता दीजिए जरा। हमें तो बस इतना पता है सर, कोई भी दो वेक्टर परपेंडिकुलर तो उनका डॉट प्रोडक्ट कितना? जीरो। तो हम तो यही करने वाले हैं कि A cap plus two B cap, इसका dot product five A cap minus four B cap के साथ जीरो होना चाहिए। चलिए सॉल्व कीजिए, मल्टीप्लिकेशन आपको आता है, करो।
करो। हाँ शायद। A cap dot five A cap तो फाइव तो constant A cap dot A cap क्या mod A cap whole square हो गया? Minus four A cap dot B cap plus two into five हो गया ten B cap dot A cap और plus minus minus eight B cap dot B cap हुआ mod B cap square equal to zero. जहाँ भी mod A cap mod B cap है वन बन गया। तो फाइव और ये टेन माइनस फोर हो गया plus six A cap dot B cap, दोनों सेम होता है, ख्याल रहे, minus eight equal to zero. तो आपको मिला six A cap dot B cap equal to eight minus five three, तो A cap dot B cap कितना भाई, वन बाई टू। और A cap dot B cap को हम क्या लिख सकते हैं, magnitude A cap magnitude B cap into cos of, let us assume angle between them is theta. तो ये वन, ये वन, कॉस थीटा कितना आया, हाफ, तो थीटा कितना, पाई बाई थ्री। ठीक है, तो ए और बी हमने ए कैप और बी कैप के बीच में निकाला, ऑब्वियसली दोनों का डायरेक्शन सेम होता है, तो ए कैप बी कैप बोलो चाहे वेक्टर ए वेक्टर बी बोलो, सेम बात है, इनके बीच का एंगल हो गया 60 डिग्री। तो मतलब जब भी एंगल पूछे कितना हम लिख देंगे, 60 डिग्री। वाह शाबाश। चलो, if A cap plus B cap plus root three C cap equal to zero, then find angle between vector A and vector B. Find angle between vector A and vector B. सुनो, ऐसे सवाल आएँगे, इसमें से किसी के बीच का एंगल पूछ ले, ए बी के बीच का, बी सी के बीच का या ए सी के बीच का, पूछ किसी के बीच का सकता है। जिसके बीच का एंगल पूछे उन दोनों को एल एच एस में रखना, तीसरे वाले को आर एच एस में रखना। क्या समझ में आया? मैंने बोला ए और बी के बीच में, तो तुम A cap plus B cap को एल एच एस में रखो और इसको उधर भेज दो, minus root three C cap. Both side लगाना है मॉड और बोथ साइड कर देना है स्क्वायरिंग, क्योंकि हमें मैग्नीट्यूड ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आता है। लगा दो, तो ये हो गया magnitude A cap square plus magnitude B cap square plus two times A cap dot B cap, और आर एच एस में हो गया three into magnitude C cap का square, one one plus Two A cap dot B cap, R H S में हो गया थ्री इंटू वन, तो A cap dot B cap कितना आया भाई?
Three by two.
Three minus two, one by two ना, कहाँ थ्री बाई टू लेकर दे, ये वन वन टू उधर जाके सब्ट्रैक्ट नहीं होगा,
ओ हाँ सब
वैल्यू ही नहीं है इसका ना। तो इसको हम लिख सकते हैं magnitude A magnitude B into cos theta, अगर थीटा एंगल माने तो। फिर से वही कहानी, कॉस थीटा कितना? हाफ, तो थीटा कितना भाई? क्या सिक्सटी डिग्री? अरे बोलते नहीं, ठीक है क्या? चलिए और लिखें, लिखो, if A cap and B cap vectors are inclined at an angle of 30 degree, if A cap and B cap vectors are inclined at an angle of 30 degree, then find the value of 2a cap plus 3b cap dot product इसका 4a cap minus 5b cap के साथ। चलिए इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालना है। ए और बी के बीच का एंगल 30 डिग्री गिवन है, सिंपल मल्टीप्लिकेशन है और कुछ नहीं है। निकालो।
root three minus seven.
कितना? रूट थ्री माइनस सेवन, सबका यही आ रहा है, आना चाहिए भाई। मल्टीप्लाई करें तो टू फोर हो गया एट, ए डॉट ए हो गया mod A cap whole square minus ten A cap dot B cap plus twelve B cap dot A cap और minus fifteen B cap dot B cap mod B cap square.
ये हो गया वन, जहाँ जहाँ मैग्नीट्यूड है वन, एट माइनस ये ट्वेल्व माइनस टेन हो गया plus two times A cap dot B cap minus fifteen into one, eight minus fifteen minus seven plus two times इसका वैल्यू लिखा magnitude A magnitude B into cos of angle between them given था कितना थर्टी, तो minus seven plus two one one root three by two, two ने टू को मारा, बिल्कुल minus seven plus root three, ये आएगा आंसर। अरे आ रहा है। चलो एक और सवाल आईआईटी का। ABC is an equilateral triangle. ABC is an equilateral triangle whose side length is L, small l. ABC is an equilateral triangle whose side length is small l. Then find the value of vector AB dot vector BC plus vector BC dot vector CA plus vector CA dot vector AB. इसका वैल्यू बताना है। AB dot BC plus BC dot CA plus CA dot AB, निकालो जरा। इक्विलेटरल ट्रायंगल है, साइड लेंथ एल दिया हुआ है। परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन, बोलो तुलसी बोलो।
Three L square by
पहला ऑप्शन यही है। जब मैं बोलता हूँ पहला ऑप्शन यही तो समझ गए ना, गलत है, दिमाग लगाओ। Three L square by two सबका आ जाता है, लगता है वाह सर कितना आसान सवाल, वाह सर क्या आई सवाल पूछा, वाह बन गया हमसे। तुम लोग का भी आया होगा three L square by two. Angle अलग अलग होगा, कितना होगा? एक सिक्सटी होगा, एक वन ट्वेंटी होगा। अच्छा ऐसा है क्या, देखें जरा। A B dot B C, A B dot B C, इनके बीच का एंगल कितना है? क्या सिक्सटी डिग्री? अरे ए बी वेक्टर और बी सी वेक्टर के बीच का एंगल कितना है?
120 डिग्री। अरे गधों कितना है? 120। जो 60 बोल रहा है ना वो गधा बहुत बड़ा। बताया था जब किसी का हेड और टेल साथ हो तो एंगल थोड़ी होता है। इसको आगे बढ़ाओ और उसका टेल और इसका टेल एक साथ लाओ। This is the angle between two vectors. How much? 120 degree. Similarly vector BC और सीए, इसके बीच का भी एंगल कितना? कितना? 120 डिग्री। सिमिलरली वेक्टर सीए और वेक्टर एबी, इसके बीच का भी एंगल कितना? 120 डिग्री। तो जहाँ तुमने 60 60 लिखा है वहाँ 120 120 लिखो, देखो आंसर आता है। हाँ जी, तो आपको मिलेगा magnitude A B plus magnitude B C into cos of 120 plus dot dot dot, ऐसे ही तीनों जगह। हमें पता है मैग्नीट्यूड तो एल है, तो एल एल हो गया, और कॉस 120 कितना?
Minus half.
Minus half. ऐसे ही डॉट डॉट डॉट, तो मेरे पास आएगा minus L square by two minus L square by two minus L square by two. So answer will be what? Minus three L square divide by two. अरे बात समझ आई? अरे पार्थो समझ में आ रहा है तुझे? पार्थो बर्मन गया, ये कोमा में चला गया। चलो भाई, vector A equal to two x square i cap plus four x j cap plus k cap and vector B equal to seven i cap minus two j cap plus x k cap. Find the value of x if, आगे लिखें, find the value of x if angle between vector A and vector B. Find the value of x if angle between vector A and vector B is, line change, first part acute, second part obtuse. अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल एक्यूट है, मतलब क्यूट एंगल है, अगर एक्यूट का मतलब समझते हो ना, एक्यूट मतलब the angle which is acute is known as acute.
तो अगर एंगल एक्यूट है तो क्या होगा, एंगल ऑब्ट्यूस है तो क्या होगा? तो देखो भाई कंडीशन हमने तुमको पढ़ाया कि अगर ए डॉट बी का वैल्यू कितना होता है भाई, mod A mod B cos theta. अब सोचो थीटा एक्यूट होगा तो क्या होगा? थीटा एक्यूट, एक्यूट का मतलब कहां से कहां तक?
Zero nine
zero से 90 तक। अगर जीरो से 90 तक हुआ तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या कॉस थीटा पॉजिटिव होगा?
positive
तो ये भी पॉजिटिव, ये तो मैग्नीट्यूड है भाई, तो पॉजिटिव होगा ही, पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। तो ऐसा लगता है जैसे कि ए डॉट बी हमेशा क्या आएगा, ग्रेटर देन जीरो आएगा। और अगर थीटा ऑब्ट्यूस हुआ, ऑब्ट्यूस मतलब कहां से कहां तक,
ninety से one eighty
pi by two से लेके पाई तक, तो सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या ये निगेटिव हो गया कॉस थीटा, तो निगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, यानी कि ए डॉट बी क्या मिलने वाला है,
negative
less than zero. बस यही अप्लाई करना है आपको। यहां आ जाओ, बोला एक्यूट, कोई नहीं sir, A dot B greater than zero, ये लो, चलो ए डॉट बी निकालो, कितना आएगा बोलो, बोलो, fourteen x square minus eight x plus x greater than zero, तो fourteen x square minus seven x greater than zero, seven उड़ गया, तो two x square minus x greater than x common, अंदर कितना two x minus one.
fourteen x square minus eight x plus x zero two x two two x minus one
Wavy curve method याद है, zero और हाफ, पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव, मुझे क्या चाहिए पॉजिटिव, तो एक्स का वैल्यू कहां से कहां तक, माइनस इंफिनिटी से zero, union one by two to infinity.
yes half से infinity
अगर बोला ऑब्ट्यूस तो क्या A dot B less than zero, same कहानी सब कुछ, जहां ग्रेटर देन वहां क्या मिलेगा, लेस देन जीरो, तो लेस देन जीरो मतलब निगेटिव, कहां से कहां तक, जीरो से लेके हाफ तक। समझ आया क्या बच्चे, समझ में आ रहा है तुमको? क्या नाम है तुम्हारा?
Ravi Mandal Ravi
Ravi. Ravi क्या?
Mandal
Ravi मंडल। तुम कहां से, गुवाहाटी से? कहां पे?
Bhagat
भांगर। तो टू थर्टी में परमुटेशन कॉम्बिनेशन का क्लास है, स्टार्ट होगा आज चैप्टर। तो अगर तुम लोग को लिंक चाहिए तो ग्रुप में बोल देना, मैं भेज दूंगा। ज्वाइन करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो वीडियो देख लेना बाद में। लेकिन प्रोबेबिलिटी के पहले पी एंड सी पढ़ना जरूरी है, मैं पहले बता देता हूँ, क्योंकि तुम्हारा वेक्टर करा रहा हूँ, इसके बाद थ्री डी कराऊंगा और उसके बाद प्रोबेबिलिटी का नंबर है। और इसी कारण से मैं एलेवंथ में आज पी एंड सी स्टार्ट कर रहा हूँ, ताकि प्रोबेबिलिटी से पहले एक बार ये निकल जाए।
पता लग जाए एनसीआर एनपीआर क्या होता है, परमुटेशन का मतलब क्या है, कॉम्बिनेशन का मतलब क्या है। हाँ। नहीं, वो 11 के टाइम टेबल के हिसाब से चलेगा, ट्वेल्थ के हिसाब से नहीं चलेगा। तो अगर जिस दिन मिस हो जाए उस दिन का वीडियो देखना पड़ेगा तुमको। तो ड्रॉपर बैच से है बच्चे, तब तो तुमको दोनों करना है ना, तुमको तो पता ही है, तुमको शेड्यूल मिला है ना? शेड्यूल नहीं मिला है तुमको? हट,
शुरू नहीं
ऑनलाइन कर रहे हो तो शेड्यूल नहीं मिला है तुम लोग को?
ऑनलाइन
नहीं मिला है?
रूटीन रूटीन दिया है
हाँ।
ऑनलाइन ग्रुप में नहीं दिया है।
ग्रुप में शायद नहीं दिया होगा।
अच्छा कोई नहीं बच्चे, तुम लोग का वो तो याद होगा ना, अलजेब्रा किस किस दिन पढ़ाता हूँ मैं?
मेरे पास सर भेज दीजिए।